Hero Splendor Plus के बारे में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जो कि इस गाड़ी को लेकर मेरे पास काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे और काफ़ी सारे मैसेजेस भी आ रहे थे इंस्टाग्राम पे। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आने वाली नई Hero Splendor Plus के बारे में कि आपको गाड़ी में आने वाले कुछ टाइम में क्या-क्या नए अपडेट और क्या-क्या नए फीचर्स मिल जाएंगे। तो चलिए करते हैं स्टार्ट वीडियो को, बिना यहाँ वहाँ की फालतू की बात को करते हुए। तो सबसे पहले बात करते हैं गाड़ी के लुक के बारे में कि इसका जो लुक है उसमें चेंजेस मिलेंगे या फिर नहीं मिलेंगे। तो इसका भाई जो डिज़ाइन है, जो लुक है, उसमें आपको चेंजेस मिलेंगे, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा चेंज नहीं मिलेगा, क्योंकि गाड़ी की जो लुक है, जो पहचान है भाई, वो तो बरकरार रहेगी और जो कि है भी। तो हीरो जो है लुक में ज़्यादा बड़े अपडेट्स नहीं करेगा। आपको जो है भाई सेम फेयरिंग वगैरह मिल जाएगी, सिर्फ आपको जो मस्कुलरिटी है वो आपको ज़्यादा मिलेगी आने वाले कुछ दिनों में। बाकी जो है भाई गाड़ी के जो फीचर्स हैं उसमें आपको बहुत ज़्यादा चेंजेस मिलेंगे, जैसे कि इसका जो हेडलाइट है वो आपको मिल जाएगा एलईडी का, जो कि अभी आपको मिलता है हेलोजन का, और भाई अभी आपको मिलता है डीआरएल, जो कि वो आपको मिलता है एक्सटेक वाले वेरिएंट में। बाकी गाड़ी में आपको वही डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिलेगा, जो कि कंसोल में भाई आपको एक दो नए फीचर्स और ऐड ऑन करके दिए जाएंगे। बाकी का जो कंसोल है उसमें कोई भी चेंज नहीं होगा, लाइट का आपको फ़र्क मिल जाएगा। बाकी गाड़ी में आपको मिल जाएंगे दो तीन तरह के नए कलर्स, दो तीन तरह के नए ग्राफिक्स, जिससे कि गाड़ी जो है काफ़ी ज़्यादा नई नवेली आपको लगेगी। भाई कंपनी फालतू के चेंजेस नहीं करेगी। और भाई एक अपडेट ऐसा है जिसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, जो कि है फ्रंट में डिस्क ब्रेक। तो भाई इसमें आपको जो है आने वाले कुछ दिनों में आपको भाई definitely single channel ABS plus आपको सिंगल डिस्क का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि इसकी डिमांड तो बहुत ही ज़्यादा है। बाकी भाई गाड़ी की जो सीट है, जो हैंडल बार है, जो सॉकर का सेटअप है, इसमें आपको कोई भी चेंजेस नहीं मिलेंगे। भाई जो टायर की प्रोफाइल है ये भी आपको मिलेगी सेम, भाई टायर की प्रोफाइल में भी आपको कोई भी चेंजेस नहीं मिलेंगे। लेकिन भाई गाड़ी का जो इंजन है उसको लेकर बहुत ज़्यादा डिमांड है कि जो इसका इंजन है ब्रांड को वो इंजन 110 सीसी का या फिर 125 सीसी का या फिर 135 सीसी का कर देना चाहिए। तो भाई जो इंजन है वो आपको 125 सीसी का मिल सकता है, जो कि भाई वो होगा ऑप्शनल कि आप कौन सा इंजन परचेज करते हो। भाई आपको दो इंजन देखने को मिल सकते हैं भाई, जैसे कि आपको मिल जाएगा 100 सीसी जो मौजूदा है और आपको एक मिलेगा 125 सीसी। तो आप लोग चाहो तो भाई आने वाली नई जो हीरो की splendor है इसका वेट कर सकते हो, जो कि आपको 125 सीसी में डिस्क ब्रेक के साथ एलईडी के लाइट, नए कलर, नए ग्राफिक के साथ मिलेगी।
बाकी इसका भाई जो टायर का प्रोफाइल है उसमें आपको माइनर से चेंजेस मिल सकते हैं। बाकी इसका जो टेल लाइट है, जो इंडिकेटर है, वो आपको मिलेगा हेलोजन का। इन सब में आपको कोई भी चेंजेस नहीं मिलने वाले हैं। और हीरो जो है भाई इस गाड़ी को लॉन्च कर सकता है इस साल के बिल्कुल ही लास्ट में, या फिर भाई ये गाड़ी आपको मिल जाएगी अगले साल के शुरुआत में। वरना भाई जो डिस्क ब्रेक है ये तो कभी भी लॉन्च हो सकती है, चाहे तो भाई ये गाड़ी लॉन्च हो जाए अगले महीने ही, क्या पता आप दिवाली में परचेस कर पाओ। तो ऐसा भाई कोई न्यूज़ तो है नहीं कि गाड़ी किस तारीख को लॉन्च हो रही है, भाई ये गाड़ी कभी भी आपको मिल सकती है। और इसका भाई जो होगा प्राइस वो लगभग बढ़ जाएगा पाँच हज़ार रुपये से लेके भाई ये आपको महंगी मिलेगी सात हज़ार रुपये तक का। भाई ये गाड़ी जो है अभी आपको मिल जाती है शुरुआती मॉडल के साथ, जो कि आपको मिलता है बहत्तर हज़ार एक सौ अठारह रुपये का, जो कि भाई ये प्राइस है Splendor plus I three S drum self की। तो भाई इसी में आप प्राइस एक्स्ट्रा मान के चलो सात हज़ार रुपये तक का भाई प्राइस आपको इतना एक्स्ट्रा देखने को मिल जाएगा। तो भाई जो वीडियो भाई से आप कर दो लाइक और भाई जो है चैनल साथ ही आप इसे कर लो सब्सक्राइब। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।